सर शराब तो बंद होनी चाहिए मा बैन बेटी है बहुत परिशान है इससे जिनके घर में एक कमाने वाला है और दस खाने वाले अगर वो एक कमाने वाला दारू किलत पर लग जाता तो पूरा परिवार तबा हो जाता है पहुंच चुक है कोट में अभी चल रहा है मामला दिल्ली से तो शराब बिल्कुल बंद होनी चाहिए दिल्ली हम जैसी लेडिस हैं जिनके घर में चार चार नो करते हैं आज जारू पोचे का काम कर रही है एक शराब की वज़े से मेरी चार बेटी है एक बेटा है कमाने वाल कर रही थी एक के साथ एक फ्री मिल रही तब तो सर उनके वह लेड़ी क्या जे चाहतर पूर में आयलबी ऑस्पिटल है ना बहुत ज़्यादा बीमारों के तो मैंने महां एड्मिट करा मेरा कोई दो लाक साट जार रुपय लगे उनको बचाने के लिए अब वह लगत ऐसी सर अच्छी बात है जो जैसे नेता ये जो शराब को कर रहे हैं सपोर्ट कर रहे हैं शराब के ठेकों को सपोर्ट कर रहे हैं उन्हीं सभी नेता हो को पकड़ना चाहिए सर उनको ये दिखाना चाहिए उनको गर के परिवार के अंदर जाके देखना चाहिए कि सराब की वज पुरी हो जाए किसी तरह मेरे बच्चे लास्ट उस्ट में कोई 11 में कोई बीए कर रहा है बस उनकी पढ़ाई पूरी हो जाए इसलिए मुझे काम करना पड़ रहा है मजबूरी है मेरी पर ये आज मेरे पती इतना कमाने वाला था जिससे हमें बाहर निकल की जरूरत नहीं पड़ी आज वो शराब के लट में ऐसे पड़े हैं कि हमारे घर में कुछ भी नहीं रह गया एक एक कील बिक चुकी है मैं चाहते है बस मेरी जाती है इस दिली परटी सरकार उजेगा जेगा नुकट सबाय कर रही है अपने आपको कटर इमानदार बता रहे है कि वसाया जा रहे है परिषानी यह परिषानी है पूरा पूरा परिवार बरबाद है यह चीज़े नहीं दिखाए देती हुने जो इस दारु को सपोर्ट कर रहे हैं जो एक के साथ एक फीर कर रहा था उनको यह नहीं पता जो नई भी पीते वो डबल पी रहे हैं उनका काम दंदा सब बरबाद हो गया उन्हें यह नहीं दिख रहा कि आखों से अंदे हैं कानों से बह रहे हैं जो औरतों की घरों की रोने की आवास सुनाई नहीं देती बच्चों की भूग समझ नहीं आती हमें पता है लोकडान में हमारा कितना बुरा बाला उसके यह से जब पहले जब सोपने मों तब आना कोई ऐसे दारू पीरे वाले से काम नहीं कराता सर्थ मैं बहुत परेशान हूं आज मेरी बोलने की सिमारे हिम्मत है कि दिल्ली में दारू बंदोनी चाहिए और जो जो भी नेता है ना जो दारू को सपोर्ट करते हैं उनके खिला जारी रखेंगे केजरी वाल जिस प्रकार से आज के टाइम पे बच्चों की आड ले करके बोली भाली जनता को बेवकू बनाने की कोशिश कर रहे हैं महिलाओ को और बच्चों को सुरक्षित किया जाता है ना कि उनके आगे आड ले करके अपने आपको सुरक्षित किया ज इसाथ पीएम मोदी को चिठी लखी है उन्होंने की देश में लोक तंत्र की जगा तानाशा चल रहा है जब सब कहते हैं गढ़े घोडे खचर सब एक जगा मिल जाते हैं शेर तो समझे लिए जी सामने शेर है तो मोदी जी वही शेर है और मोदी जी के इन सब बातों से कोई लगातार यहां पर जो है वो नारेबाजी की जारी है इन से बात करेंगे जी कोट में एक तरफ जो है वो पूंच चुके हैं कोट में कारवाई चल रही है इसको लेकर फिर भी परदर्शन निगाले जा रहे हैं सारजी गी एक पर एक फिरी किया बहुत गलत किया गरीब मर गया इसे में कितने के गुर्दा खड़ाप हो गया किरनी खड़ाप हो गया किसी को पूता भया सुआद लगड़ा है करने पानी जैसा बोतल पर बोतल पीता गया कितने मर गया दम तोर दिया गरीब क्या लिया एक क प्रणी में बहुत अंतर है वो कहते हैं करते कुछ है आज तक उनों ने दिल्ली की जनता के लिए कुछ नहीं किया बस एक काम किया है कि सराप के ठेके खोले हैं सराप के ठेके अंगिनत है लेकिन आज भी स्कूलों में जाके देख लो एडमिशन नहीं है बच्चों को कोई इतना सब कुछ करा है लेकिन कुछ भी नहीं है रासन वो ठीक नहीं देते हैं कुछ भी अच्छ नहीं कर रहे हैं यहाँ पर दिल्ली की जनता के लिए कुछ भी नहीं बोली का देहन कर दिया गया है दिल्वी सरकार के बरेश्टा चार का सब क्या कहेंगüne औट तरह का सिंबॉलिक प्रोटेस्ट जो है, वो किया जा मैं देखे हम दिल्ली की जंता की तरफ से केड्रीवाल और उसके पूरी सरकार को ये बताना चाहते हैं कि दिल्ली की जनता अब तुमसे दुखी आ चुकी है तुमने घोटाले घोटाले करें तुमने कॉंग्रेस की सरकार को भी पीछे छोड़ दिया और घोटालों की सेंच्री बना दी संजे सिंग लेकिन इसको लेकर कह रहे हैं कि मानसी को तुमिदन किया जा रहा है कि दिल्ली का मुख्यमंत्री और उनका पूरा मंत्री मंडल और उनके सहयोगी सब जेल में जाने वाले केजरी वाले ने गोटाले किये हैं उनी का आज ये परदाफास किया जा रहा है सारी पार्टी के लोगों को मिलके किया जा रहा है देश को जनता को जागरू करने के लिए सर मैं मंझली महंदी वाली हूं मैं 35 साल से यहां पर महंदी का काम करती हूं पर अभी तक कोई ऐसी सरकार नहीं आई जो पड्री वालों को उपर उठा दे N-D-M-C हमारे साथ बहुत हतियाचार करती है हमारी कमेटी आती है यहाँ पर और हमारा सारा समान उठा के ले जाती है हम लेडिस हैं 35 साल से सभाई कर रही हूँ मैं हलमान मंदिर कनाड प्लेस सी मंदिर के बिलकुल सामने सीला दिचित ने छोटे-छोटे थड़े बनाए थे उन्होंने बोला कि नो N-D-M-C, नो प्लीस वो आपको परिसान नहीं करेगी फिर भी हमें परिसान किया जाता है पुलीस वाले भी पैसा मांगते हैं N-D-M-C वाले भी मांगते हैं सर हम लेडिस हैं हम अपने बच्चे पालेंगे पढ़ाएंगे, मेरी लड़की सीए है चेनाई में, मेंधी लगा कि अपने बच्चे पढ़ाएं मैंने एक लड़की मेरी HM मनेजर है उसको मेंधी लगा कि धूब में बैठके या अब अथर देखिए कितना गरम है अब आदा घंटा नहीं बैठ सकते हैं हम सारा दिन बैठते हैं फिर भी हमें गॉर्मेंट, N.D.M.C. हमें सयोग नहीं करती है मदद नहीं करती सब जगा अंधा कानून है मेरी ये डिमांड है कि कोई भी सरकार हो चाहे केजरी वाल हो चाहे बिजेपी हो चाहे आम आदमी पाटी हो चाहे कमल हो मेरेको परधान मंतरी मोती जी से रिक्वेष्ट है कि सारे पटड़ी वालों को पका कर दे आई कार दे दे उनको उसके बाद पटड़ी बिलकुल सभाया कर दे 35 साल कमनी होता सर जिसके बाद पाप पैसा है उसी की मीडिया है, उसी की जल्थल वायू है, हमारी कोई सेकोटी नहीं है सर, एक होम गार्ड नहीं होती है हमारे बीचे, आप कभी आगे चुपके से वीडियो बना के देखना, ये सब जूटी कहानी चल रही है, कभी चुपके से आना रात को, बहुत गुंडा करती होती है आपे, चुपके से पैसे लेते हैं लोग, रिस्वत तो कभी खतम नहीं होगी, भश्टाचार कभी खतम नहीं होगा, ये मैं दावे से गहरी हूँ, सच्ची की जलाओ, अगर किसी की बुराई करनी है, तो सच्ची की जलाओ, सर, और जहां पे दारू विकती है, वहां पूरी दिल्ली के अंदर, उसको सलंडर और दूद, एक सलंडर के साथ दो थैली फिरी होनी चीए, ये मेरा रिक्वेस्ट है, प्रदान मंतरी मोती जी से आई लव यू